हम आए हैं सुल्तान पुर जिला के में ब्लोग बलदी राय के ग्राम को महादेवन में में 51 पिष्ली बार भी ज operatesे मैंने बीडियो बनाया था लेकिन क्या होता है कि नाम जो है इतना दिमाग में रहता नहीं दै थोड़ा सम्मिस हो जाता है तो किसान भाई、 हम आज RT म सब्सक्राइब कर लिए मैं इसकी क्या काम में यह कैसा क्या होता है क्योंकि द्वारे में मुझे इतनी जानकारी दें। म committing कह समारे में आपका बहुत बहुत स्वागत है पहले आपकी किसान भाइव को फुर्ड़ अपने कर दिधिये क्ई नाम दिनिस्ट गोसवामी है हाँ सर हम धान की खेती लिए जैसे कि आपको बता रहे हैं यह जाइम के नाम से आती है जी जाइम के नाम से आती है धान में इसका बहुत अच्छा result मिलता है जिसे की फुटाव के लिए विकास के लिए पौधे के बहुत अच्छा प्रफार्मेंस से देती है ये खाद जो लोग लगाते वक्त डाई यूरिया डलवाते हैं उसे उतना फ्राफिट नहीं मिलता है खेत में लेकिन लगवाने के पंदरा दिन बाद आप जाइम और यूरिया मिला कि अपने डलवाते हैं तो बहुत अच्छा विकास होगा उसका उसके कल्ले में एक कल्ले से दद्दस बारा बारा फुटा होते हैं जी इसको थोड़ा सा अनवाक्सिंग करिए खोल ये इसको थोड़ा सा खोल की दिखाएएगा किसान भाईयों को जी सर इ दीजैं आपको मार्केट में साड़े थीन सो रुपे में मिल में दस किलो है और पूसकरां पर बांसव पचीस रुपे है लेकिन आपको 3 साड़े थीन सो म members of the company है ये मां लीजिए सरल फरटलाइघर की नाम से है ये जी किसान भाईयों वीडियो में अप भने रहे हैं मैं वह इसकी Unboxing करवाता हूँ आपको दिखाता हो कि इसे अंदर कैसे क्या? ये डाला कैसे जाता? ये बतायेगा थोड़ा सा. बस इसे यूरीया में मिलाकर आप खेत में डालकर बस दोड़वा दीजिए आप अम जानकारी को फिसके और दोड़ा कशान भाई और कुम खुलराइए इसने में खुलवाईन के लिए की छिश के लिए कोई instrument लेए एप इसको खुलवाईएंए वीडियों में बने रहे है थोड़ा-सा टायम लग रहा है आप जो है वीडियो में बने रही है और आप देखिए इसको खोलने का बहुत अच्छा वो था जानकारी नहीं मिल पा रहे थी लेकिन अब जो है यह खुल चुकी है अब धक्कन खुल गया है इसके बारे में अब थोड़ा सा बताईए आप हाँ सर इसके बारे में अपने किसान भाईयों को यह बताना चाहते हैं कि यह जो खाद है हमारी जाइम जाइम के नाम से आपको मार्केट में आपको मिल जाएगी तीन साथे तीन सुरुपे की दस किलो खाद आती है यह आप धान लगवाने के 15 से 20 दिन बाद आप यूरिया मे इस खाद के इस्तेमाल से जैसा कि हमारे किसान भाईयों ने आपको इसके बारे में जानकारी दी काफी अच्छी किसान भाईयों वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसी छोटी छोटी वीडियो बाने के लि अजरे.